हलो दोस्तों आप सभी को मैंने मश्कार आप सभी का रिटेल स्मार्ट इंवेश्टर ये टिव जानल पर शौगत है दोस्तों आज के इस इंट्रेस्टिंग वीडियो में हम लोग बात करेंगे दो इस्टॉक के बारे में एक तो फुट्वेर इंडरस्टिश आती है रिलक्स फुट्वेर उसकी चर्चा हम लोग करने जा रहे हैं दूसरी स्टॉक है दोस्तों SBI लाइफ और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि दोनों ही फंडामेंटली काफी स्टॉंग स्टॉक है और बहुत सारे रिकमेंडेशन से इ इसके सिफ टेक्निकल पार्ट को कवर करेंगे इस एनालेसिस वाले वीडियो में और हम लोग देखे हैं कि बाजार जब इतनी उच्छाईयों पर चल रहा है तो यह मजबूत फंडामेंटल वाले स्टॉक किस प्रकार से बिहेब कर रहा है और यह भी जानेंगे कि इन दोनो इस टॉक में हम लोगों को क्या करना चाहिए इस वीडियो के जरिये हम लोग इन ही सारी बातों को अनलाइज करेंगे और समझने की कोशिस करेंगे तो चली दोस्तों हम लोग स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम लोग रिलाक्स ओफूटवेर के टेक्निकल चार्ट को दे देखने को मिल रहा है और यह 1175 रुपे पर क्लोजिंग दिया है लास्ट टेडिंग दे में अगर रिलेक्स फुटवेर के छार्ट को थोड़ा सा हम लोग expend कर ले थोड़ा लंबा पिरियज ले ले तो हम लोगर क्या देखने को मिल ला है कि यह stock जो लगातार higher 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 low higher higher low higher high higher low बना करके ऐसी ही इसके जो price pattern है वो चलते वे देखने को मिलते हैं और बीच बीच में यह काफी consolidate भी करता है अगर point of consolidation देखें तो यहाँ पर देखिए ऐसा नहीं है कि यह मौका नहीं देता है lower level पर खरिदारी के यह देखिए अपने उस्तमस्तर से तूट करके यहाँ पर आया था और इस जगह पर इननों बहुत दिनों तक खरिदारी का मौका दिया उसके बाद फिर देखिए यह breakout दिया फिर इसमें correction आया फिर यह काफी दिनों तक यह देखिए consolidation में चला उसके बाद फिर इसने breakout दिया फिर यह देखिए इतने दिनों तक consolidate किया अब यह फिर से breakout दिया ठीक है अब क्या हो रहा दोस्तों अब इसके जो consolidation के period है वो कम हो गया अब यहाँ पर देखिए one two three three weeks के लिए इसने consolidation किया अब यह fresh breakout दे रहा है तो हम लोग यह मान के चलेएं कि इसमें इन अस्तरों से रैली आएगी और रैली क्यों आएगी इसकी चर्चा हम लोगों ने लास्ट वीक ही इस पर वीडियो अप्लोड किया था full fundamental technical analysis करके आप उस video को खोज करके देख सकते हैं अब उस बात की चर्चे हम लोग इस analysis में नहीं करेंगे अब बात करते हैं दोस्तों कि जब इसने breakout दे ही दिया है तो इसके target immediate क्या हो सकते हैं तो इसके लिए हम लोगों को इसके जो टेकनिकल चार्ट हैं विकली चार्ट हैं उस पर कुछ resistance and supports ड्रॉ करने होगे उसके बाद फिर हम लोग इस पर बात करते हैं तो हम लोगों ने टेकनिकल चार्ट पर support and resistance ड्रॉ कर लिया है और यहां पर जो इस्थिती बनते वे देखने को मिल रही है उस हिसाप से आने वाले दिनों में इस stock में जो तेजी बन रही है वो इसको तक्रिबन 1570 के लेवल पर हम लोग जाता हुआ देख पाएंगे relax of footwear को लेकिन ध्याम दिजिएगा दोस्तों यह लंबे समय का target है जब इसमें rally आई है तो rally चलते रहेगी बीच-बीच में correction भी देखने को मिलेगा लेकिन overall इसका trend जो है यह upward direction में ही देखने को मि अहीनों बाद ही हम लोग इस share को relax of footwear को 1570 के रूप भाव पर trade करता हुआ जरूर देखेंगे तो हम लोगों को दोस्तों उस दिन का इंतजार रहेगा कि कब यह 1570 या बोलिए 1600 के आसपास 1600 के आसपास यह share जाकर के trade करे हम लोगों को भी खुसी होगी और आपको भी खुसी होगी तो इस तरह से हम लोगों ने देखा दोस्तों की relax of footwear uptrend में है और breakout दिया अब दूसरा stock है दोस्तों SBA card SBA card की स्थिति अभी क्या बन रही है उसको भी देख लेते हैं यहां पर देखिए दोस्तों SBA card यहां पर इस stock में breakdown होता हुआ देखने को मिला यह देखिए उस तम अस्तर से यह लगातार गिरावट के mode में है और यह पूरे एक सप्ता गिरा फिर यह दूसरा सप्ता में भी यह downward trend में है और इस पर भी हम लोगों ने वीडियो बनाया था दोस्तों कि जब एक बड़े investor ने अपना माल बेचा था तो इसमें गिरावट आई थी उस समय हम लोगों ने जब वीडियो बनाया था तो उस समय संभावना वक्त की थी कि इसमें और भी गिरावट देखने को मिल सकती है और उसी परकार से ये गिरावट के मोड में चल रहा है जेस्ट रिलाक्स ओ फुटवेर के उल्टा ये बिहब कर रहा है तो क्या इस स्टॉक को बेचके भाग जाना चाहिए तो ऐसा नहीं है दोस्तों इसके fundamentals बहुत अच्छे हैं तो क्या ये औसर दे रहा है तो बिलकुल दोस्तों कि हम लोग इसको नीचले अस्तरों पर खरिदारी करके चलें और लंबे समय तक बने रहे तो जिस प्रकार से हम लोगों ने रिलेक्सों में भी देखा था कि बीच-बीच में उसमें भी हम लोगों को करेक्शन देखने को मिला था और जब consolidation मोड में था तब हम लो बोले तो यह भी काफी अच्छा मौका दे रहा है अगर इसके भी consolidation और rally की बात करें दोस्तों तो यह देखिए यहाँ पर काफी छोटा consolidation देता है उसके बाद इसमें rally आती है फिर यह देखिए इसके जो consolidation period होते हैं काफी छोटे होते हैं फिर इसमें rally आती है फिर यह देख Consolidation भी हुआ तो यहां पर कुछ लोहों को फाइदा हुआ हुआ और कुछ लोहों को नुकसान भी हुआ होगा जिन्हों भी पेसेंस लूज किया होगा उन्हें तो नुकसान हो गया होगा लेकिन इस Consolidation के बाद इस टॉक जो बाहर आया तो इसमें देखिए रैली आई तगड़ी रैली आई काफी उपर तक गया है उसके बाद फिर क्या होगा दोस्तो यह देखिए फिर इसमें तगड़ी गिरावट आई है फिर इस स्टॉक में रैली आई अभी वापस यह गिरावट के कुछ समझने के कोशिज करेंगे है तो एक के यहां पर हमलोग ड्रॉक कर लेता है यह देखिए पाद इस अस्तर पर इसके जो ठीकने से हैं इसको हम लोग बढ़ा लेते हैं कलर को रेड कर लेते हैं एक लाइन हम लोग उने ड्रॉ किया और जो दूसरी लाइन है दोस्तो हम लोग कहां पर ड्रॉ करेंगे तो एक लाइन यहां पर हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं इसके कलर को हम लोग चेंज कर लेत और एक और लाइन हम लोग ड्रॉ करते हैं दोस्तों यह हम लोग यहाँ पर ड्रॉ करते हैं इस जगह पर इसके भी कलर को हम लोग चेंज कर लेते हैं ब्लू कर लेते हैं अब देखिए दोस्तों अब इस्तिती साफ देखने को मिल रही है कि SVAE कार्ड के जो विकली स्ट्रॉं support है वो देखिए 933 के आसपास देखने को मिलते हैं और इस level से यह stock bounce back देता है तो यह काफी appropriate level है जहां पर हम लोग खरिदारी करके चल सकते हैं लंबे समय तक बने रह सकते हैं तब इसमें जब तेजी आएगी तो हम लोगों को काफी अच्छा मुनाफ़ा इस stock में देखने को मिल सकता है अब अगर बात आती है दोस्तों क्या यह stop loss जो है 927 का यह trigger कर जाता है तो क्या हो सकता है तो जो फिर immediate next lower level का target देखने को मिल रहा है 855 के level पर देखने को मिल रहा है तो मेरे हिसाब से दोस्तों अगर इस अस्तर से भी अगर SIP के रूप में अगर खरीदारी करते हैं आपको काफी डर लग रहा है कि यह और भी नीच्छे जाएगा तो SIP रूप में अगर खरीदारी करते हैं तो आपके cost averaging करके काफी अच्छा भाव पर इस share मिल सकता है और अगर यह नीचले level पर मिल जाता है तो और अच्छा है 850 के आसपास जिसकी संभावना काफी कम है अगर और भी तूटता है दोस्तों तो इस share कहां तक जा सकता है तो 884 का जो लेवल है 884 900 इस लेवल के आसपास जाने के बाद इस stock में bounce back जरूर होना चाहिए ऐसा मैं पूरे विश्वास के साथ कर सकता हूं तो अब हम लोगों देखना हो और यह कब bounce back देता है लेकिन यह काफी अच्छे लेवल पर आ गया है कि अगर इसमें हम लोग खरेदारी करके चले और लंबे समय तक बने रहें तो यह काफी अच्छा return दे सकता है अब बात आ लोगों ने अल्रेडी कुछ support and resistance ड्रॉ करके भी रखें तो यहां पर जो लेबल देखने को मिल रहा है दोस्तों क्या देखने को मिल रहा है यह देखिए इसको हम लोग यहां पर हाँ अब साफ साफ देखने को मिल रहा है कि जब भी इस स्टॉक में रैली आएगी तो यह स् 1,438 रुपीज पर जा करके ट्रेड करेगा इतना दोस्तों अगर लंसम बोलें तो इस 1,400 यह लेबल पर यह स्टॉक ट्रेड करने वाला है जब भी इसमें रैली आएगी और रैली तो आ नहीं है क्यों आएगी क्योंकि जो negativity चल रही है SBAE कार्ड को लेकर के वो बहुत दिनों तक टिकने वाली नहीं है चुकि SBAE कार्ड के fundamentals काफी अच्छे हैं तो आज या कल इसमें तेजी आएगी आएगी तो उमीद करता हूं दोस्तों कि जो targets हम लोगों ने set किये SBAE कार्ड के बारे में और relax of footwear के बारे में वो दोनों ही achieve होता हुआ हम लोग देख पाएंगे और अवस ही achieve होंगे असा हम लोग पूरे बिस्वास के साथ कर सकते हैं तो उमीद है दोस्तों आपको मेरा ये analysis वाला वीडियो काफी पसंद आया होगा और आपकी भी रहा है relax of footwear और SBAE कार्ड पर कुछ है तो आप मेरे comment box में जाकर करके जरूर लिगें और अपनी भी जनकारी मुझसे share करें और दोस्तों आप मेरे next वीडियो का इंतियार करें है तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद